Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही सुंदर डिजाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिजाइन बनाना सिखाऊंगी कि ये डिजाइन कैसे बनाया गया है। इस डिजाइन को आप ladies cardigan, ladies half jacket, ladies sweater, girls top, frock, kurti, gents sweater, बच्चों के स्वेटर किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। सभी प्रोजेक्ट पर ये डिजाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिजाइन को बनाने के लिए आपको 10 के मल्टीपल फंदे लेकर तीन फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे, तो ये डिजाइन आपके प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। 10 के मल्टीपल देखिए, आप इसमें 10 फंदे गिन लीजिए, फिर से 10, फिर से 10, इस तरह से करते हुए लास्ट में आपके तीन फंदे होने चाहिए। ये डिजाइन सीधी साइड से शुरू होता है और 12 सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। बॉर्डर के बाद अगर किसी भी प्रोजेक्ट लिए फंदे बढ़ाने हों तो आप इसमें उल्टी साइड से फंदे बढ़ा लीजिए और सीधी साइड से ये डिजाइन शुरू हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं कि ये डिजाइन कैसे बनाया गया है। तो फ्रेंड्स, जो डिजाइन की पहली सिलाई मैंने यहाँ से बनाई वही मैं आपको यहाँ से बता रही हूँ। यहाँ पर मैंने लिए हैं तैंतीस फंदे, दस के मल्टीपल करके और तीन फंदे एक्स्ट्रा। अब ये डिजाइन की पहली सिलाई है और सीधी साइड है, तो ध्यान दीजिएगा कि बॉर्डर के बाद आप इसकी पहली सिलाई कैसे बनाएंगे। पहला फंदा इसका एस्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी है। अब धागे को पीछे करेंगे और तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। अब देखिएगा एक और ये दो, दो फंदे को ऐसे हल्का सा लूज कीजिए, आगे की साइड से सिलाई डाल के और दो फंदे का एक फंदा ऐसे बना दीजिए। धागे को अपनी तरफ लेकर आएंगे और एक फंदा सीधा बना देंगे। जो फंदा यहाँ पर कम किया वो जाली से हमने बढ़ा दिया। फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे, एक फंदे को पलट के ऐसे सीधा करेंगे, धागा अपनी तरफ रहे और बैक साइड से दो फंदे का यहाँ एक फंदा बना देंगे। फिर पांच फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पांच। तो ये देखिए स्टार्टिंग से पहला फंदा एस्टिच, उसके बाद तीन फंदे सीधे। अब ये हमारा दस फंदे का डिजाइन है, दो, चार, छः, आठ और ये दस। इसी डिजाइन को अब बार बार रिपीट करती जाना है। तो नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग है, ध्यान से देखिए। दो फंदे को हल्का सा लूज करेंगे, आगे की साइड से सिलाई डालकर दो फंदे का एक फंदा ऐसे बना देंगे। धागे को अपनी तरफ लेकर आएंगे, एक फंदा सीधा बना देंगे। जो फंदा यहाँ कम किया वो जाली से बढ़ा दिया।
फिर धागे को अपनी तरफ़ करेंगे, एक फंदे को ऐसे पलट देंगे और बैक साइड से दो फंदे का एक फंदा ऐसे बना देंगे। अब पाँच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। तो ये देखिए, ये हमने दस फंदे का डिज़ाइन बनाया, इसी को फिर से रिपीट करना है। तो एक और ये दो दो फंदे में आगे की साइड से सिलाई डालेंगे और दो का एक फंदा बना देंगे। धागे को अपनी तरफ़ करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएँगे। जो फंदा कम किया वो जाली से बढ़ा दिया। फिर से धागा अपनी तरफ़, इस एक फंदे को ऐसे पलट देंगे, बैक साइड से दो फंदे का एक फंदा बना देंगे। तो जो फंदा हमने दो का एक करने से कम किया वो पहले ही जाली से बढ़ा दिया। अब आगे आपके फंदे होंगे तो आपने पाँच फंदे सीधे बुनने हैं, लेकिन जब आप लास्ट में आएँगे तो ये वाला डिजाइन बुनने के बाद आपके चार फंदे बचेंगे, जिसमें से तीन को सीधा बुनेंगे, एक, दो और ये तीन, और स्टिच को धागा अपनी तरफ़ करके उल्टा बुन देंगे। पहली सिलाई डिजाइन की कंप्लीट हो गई। अब आ जाइए इसकी दूसरी सिलाई और उल्टी साइड पर। धागा अपनी तरफ़ कीजिए, उल्टा बुनते हुए इसकी दूसरी सिलाई को कंप्लीट कर देंगे। तो उल्टा उल्टा बुन लीजिए, मैं भी इसे कंप्लीट कर देती हूँ। दो सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। अब आ जाइए इसकी तीसरी सिलाई और सीधी साइड पर। तीसरी सिलाई को आप ध्यान से देखिए, पहला फंदा इसका स्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए। धागे को आप पीछे करेंगे। अब हम यहाँ पर दो फंदे सीधे बनाएँगे। देखिए एक और ये दो, अब एक और ये वाला दो, इन दो फंदे को ऐसे लूज करेंगे, आगे से सिलाई डाल के दो फंदे का एक फंदा बनाएँगे। फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे और तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। अब जो फंदा यहाँ दो का एक करने से कम हुआ वो जाली से बढ़ा दिया। फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को ऐसे पलट देंगे, बैक साइड से सिलाई डालेंगे और दो फंदे का एक फंदा बना देंगे। अब यहाँ पर भी पहली सिलाई पर पांच फंदे सीधे बनाए थे, तीसरी सिलाई पर यहाँ तीन फंदे हम सीधे बना देंगे। अब फिर से हम डिजाइन को रिपीट करेंगे। देखिए एक और ये दो, इन दो फंदे में लूज करके आगे की साइड से सिलाई डाल देंगे और दो का एक फंदा बनाएंगे। धागे को अपनी तरफ करेंगे और तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को ऐसे पलट देंगे, बैक साइड से दो फंदे का एक फंदा बना देंगे। जाली से फंदा बढ़ाया, यहाँ दो का एक करके घटा दिया। फिर तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। फिर से डिजाइन को रिपीट करेंगे, एक और ये दो। इन दो फंदे को हल्का सा लूज करेंगे, आगे से सिलाई डालेंगे और दो का एक फंदा बनाएंगे। धागा अपनी तरफ लेकर आएंगे। अब तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, इस एक फंदे को ऐसे पलट देंगे। दो फंदे में अब बैक साइड से सिलाई डालेंगे, धागा अपनी तरफ और दो का एक बना देंगे। लास्ट में आपके तीन फंदे बचेंगे, जिसमें से दो को सीधा बुनेंगे और स्टिच को उल्टा बनाएंगे। तीन सिलाइयां डिजाइन की कंप्लीट हो गई। चौथी सिलाई को उल्टी साइड से उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर देंगे। चार सिलाइयां डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। अब आ जाइए इसकी पांचवी सिलाई और सीधी साइड पर। पांचवी सिलाई को अब आप ध्यान से देखिए कैसे बुनेंगे। पहला फंदा इसका स्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए। धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा ये सीधा। अब देखिए एक और ये दो, इन दो फंदे को ऐसे लूज करेंगे, आगे की साइड से सिलाई डालेंगे और दो फंदे का एक फंदा बनाएंगे। धागा अपनी तरफ लेकर आएंगे और पांच फंदे सीधे आ जाएंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पांच। अब धागे को अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को ऐसे पलट देंगे, बैक साइड से दो फंदे में सिलाई डालेंगे और दो का एक फंदा बना देंगे। अब एक फंदा यहाँ सीधा आएगा। देखिए स्टार्टिंग के ये दो फंदे छोड़कर यहाँ तक हमारा ये दस फंदे का डिजाइन हो गया है। इसी को अब हम दोबारा से रिपीट करेंगे, एक और ये दो, इन दो फंदे में आगे की साइड से सिलाई डालेंगे, दो का एक फंदा बना देंगे। फिर धागा अपनी तरफ लेकर आएंगे और पांच फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पांच। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को ऐसे पलट देंगे, बैक साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक फंदा बुन देंगे, एक फंदा अब ये सीधा। अब फिर से यही दस फंदे का डिजाइन रिपीट करना है। इन दो फंदे में ऐसे सिलाई डालेंगे और इसको लूज करके आगे की साइड से सिलाई डालकर दो का एक करेंगे। तो फंदा कम हो गया, उसके लिए धागा अपनी तरफ ले आएंगे और पांच फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब धागा अपनी तरफ़ और इस फंदे को ऐसे पलट देंगे। बैक साइड से दो फंदे का एक फंदा बनाएँगे। लास्ट में एक सीधा और स्टिच को उल्टा बुन देंगे। पाँच सिलाइयाँ डिज़ाइन की कंप्लीट हो गई। छठी सिलाई है और उल्टी साइड है। इसे उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर देंगे। छह सिलाइयाँ डिज़ाइन की कंप्लीट हुई। अब आ जाइएगा इसकी सातवीं सिलाई और सीधी साइड पर। सातवीं सिलाई को आप ध्यान से देखिएगा कि कैसे कंप्लीट करेंगे। पहला फंदा इसका स्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए। अब ये जो फंदा सीधा दिख रहा है, इसे भी हम उल्टा ही बुन देंगे। अब धागे को पीछे करेंगे और ये देखिएगा, एक, दो, इन दो फंदे को हम पहले सीधा बुनेंगे, एक और ये दो। अब देखिए एक और ये दो, इन दो फंदे को ऐसे लूज करेंगे, आगे से सिलाई डाल के दो का एक करेंगे। अब यहाँ दो का एक करने से फंदा कम हो गया, उसके लिए धागा अपनी तरफ़ लेकर आएँगे और देखिए ठीक यही बीच वाला फंदा है, इसे हम सीधा बनाएँगे तो यहाँ जाली से फंदा बढ़ गया। फिर से धागा अपनी तरफ़ करेंगे, इस फंदे को पलट के सीधा करेंगे, बैक साइड से दो फंदे का एक फंदा बना देंगे, फिर दो फंदे ये सीधे, एक और ये दो। तो देखिए पहला फंदा इसका स्टिच है, इसे छोड़कर दो, चार, छः, आठ और ये दस, ये दस फंदे का डिजाइन बनाया। इसी को अब बार बार रिपीट करेंगे। धागा अपनी तरफ करेंगे। ये देखिएगा यहाँ पहली सिलाई पर जो पांच फंदे थे, अब सातवीं सिलाई पर ये एक फंदा यहाँ जो सीधा दिख रहा है, यहाँ से नेक्स्ट डिजाइन की स्टार्टिंग हो रही है, तो इसे हम उल्टा बुनेंगे। धागा पीछे, दो फंदे सीधे, एक और ये दो, दो फंदे को हल्का सा लूज करेंगे, आगे से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। धागा अपनी तरफ और सेंटर के फंदे को सीधा बुनेंगे तो यहाँ जाली आ जाएगी। फिर से धागा अपनी तरफ, इस फंदे को ऐसे पलट देंगे, बैक साइड से धागा अपनी तरफ करके दो का एक बनाएंगे। अब ये दो फंदे सीधे। अब दस फंदे का डिजाइन रिपीट हो गया है, इसी को फिर से बना रही है। तो ध्यान से देखिए, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे ये सीधे। अब देखिएगा एक और ये दो, इन दो फंदे में थोड़ा सा लूज करके आगे से सिलाई डालेंगे और दो का एक कर देंगे। धागा अपनी तरफ, सेंटर के फंदे को सीधा बुनेंगे। फिर धागा अपनी तरफ, इस फंदे को हम ऐसे पलट देंगे, बैक साइड से दो का एक फंदा बना देंगे। फिर ये दो फंदे सीधे, एक और ये दो। अब धागा अपनी तरफ करेंगे। देखिए यहाँ से यहाँ तक हमारा दस फंदे का डिजाइन बन गया और लास्ट में दो फंदे हैं, इनको उल्टा बुन देंगे। सात सिलाइयां डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। आठवीं सिलाई को भी अब आप ध्यान से देखिएगा, जो फंदा हमारा सीधी साइड पर उल्टा बनाया गया वो हमारा यहाँ सीधा बनेगा, जो सीधे फंदे बनाए हैं वो हमारे यहाँ उल्टे बनाए जाएंगे। तो आठवीं सिलाई है और उल्टी साइड है। पहला फंदा इसका स्टिच है, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ करेंगे और नौ फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये नौ। अब देखिए एक सीधा नौ उल्टे, इसी डिजाइन को बार बार रिपीट करना है। धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ करेंगे और नौ फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये नौ। फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ करके और नौ फंदे उल्टे। आपके जितने भी फंदे हों ऐसे करते हुए आठवीं सिलाई को कंप्लीट कर देना है। एक सीधा और नौ फंदे उल्टे। और लास्ट में भी देखिए एक सीधा आ गया और स्टिच को उल्टा बुन देंगे। आठ सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। नौवीं सिलाई है और सीधी साइड है। नौवीं सिलाई को अब आप ध्यान से देखिए, पहला फंदा इसका स्टिच है, उतारिए या उल्टा बनाइए। धागा हमारा अपनी तरफ ही रखेंगे और स्टिच के बाद ये एक फंदा और है, इसे हम उल्टा बुनेंगे। फिर धागे को पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, एक और ये दो। देखिए ये फंदा और ये जाली, इन दोनों को ऐसे लूज करेंगे, आगे से सिलाई डाल के दो का एक करेंगे। फिर धागा अपनी तरफ, इस एक फंदे को सीधा बुन देंगे। जो फंदा घटाया वो जाली से बढ़ा दिया। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, जाली वाले फंदे को ऐसे पलट देंगे, बैक साइड से दो फंदे का एक फंदा बना देंगे। दो फंदे फिर हम सीधे बुनेंगे। स्टिच के बाद यहाँ तक हमारा दस फंदे का डिजाइन कंप्लीट हो गया। इसी को बार बार रिपीट करना है।
एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, दो फंदे सीधे। ये एक फंदा और एक जाली, इन दोनों को ऐसे लूज करेंगे, आगे से सिलाई डाल के दो का एक बना देंगे। फिर धागा अपनी तरफ़ सेंटर के फंदे को सीधा बुन देंगे। फिर धागा अपनी तरफ़ जाली वाले फंदे को पलट देंगे, बैक साइड से दो फंदे का एक फंदा बनाएँगे और ये दो फंदे अब सीधे। फिर से यही दस फंदे का डिज़ाइन बनाना है, धागा अपनी तरफ़ करके एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे और दो फंदे सीधे। अब ये एक फंदा और एक जाली दोनों को लूज करेंगे, आगे से सिलाई डालकर दो का एक बनाएँगे। फिर धागा अपनी तरफ़ और सेंटर का फंदा सीधा बुनेंगे तो जाली से फंदा बढ़ जाएगा। फिर धागा अपनी तरफ़ करके इस जाली वाले फंदे को हम पलट देंगे और बैक साइड से दो फंदे का एक फंदा बना देंगे। दो फंदे ये सीधे। आपके जितने भी फंदे हों यही दस दस फंदे का डिजाइन बनाते जाइए और लास्ट के दो फंदे उल्टे आ जाएँगे। अब आ जाइएगा इसकी उल्टी साइड पर और दसवीं सिलाई पर। जो फंदे जैसे दिखे वैसे ही बना देने हैं। स्टिच के बाद एक फंदा सीधा आएगा, नौ फंदे उल्टे। पूरी सिलाई ऐसे ही बनानी है, एक सीधा और नौ उल्टे करते हुए कंप्लीट कर दीजिए। दस सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं, ग्यारहवीं सिलाई है और सीधी साइड है, सातवीं, नौवीं और इसकी ग्यारहवीं, ये सिलाइयाँ बिल्कुल एक जैसी बनती हैं। तो ग्यारहवीं सिलाई सीधी साइड से है, इसे भी देख लीजिए। पहला फंदा स्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए। अब ये एक फंदा यहाँ उल्टा बुनेंगे, धागे को पीछे करेंगे और दो फंदे सीधे, एक और ये दो, ये एक फंदा और एक जाली, इन दोनों को ऐसे लूज करेंगे, आगे से सिलाई डालकर दो फंदे का एक फंदा ऐसे बना देंगे। फिर धागा अपनी तरफ और सेंटर के फंदे को सीधा बुन देंगे। फिर धागा अपनी तरफ जाली वाले फंदे को ऐसे पलट देंगे, बैक साइड से दो फंदे का यहाँ एक फंदा बना देंगे। फिर दो फंदे सीधे, एक और ये दो। स्टिच के बाद यहाँ तक दस फंदे का डिजाइन है, इसी को फिर से रिपीट करेंगे। धागा अपनी तरफ करके एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे और दो फंदे सीधे, एक फंदा और एक जाली। आगे से सिलाई डालकर दो का एक करेंगे, धागा अपनी तरफ, सेंटर का फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, जाली वाले फंदे को पलट देंगे, बैक साइड से दो का एक, फिर दो फंदे सीधे, और फिर से डिजाइन को रिपीट करना है। धागा अपनी तरफ करके एक उल्टा, फिर धागा पीछे, दो फंदे सीधे, एक फंदा और एक जाली। आगे से सिलाई डाल के दो का एक करेंगे, धागा अपनी तरफ, सेंटर का फंदा सीधा। धागे को फिर अपनी तरफ करेंगे और ये जो जाली है इसे पलट देंगे। फिर बैक साइड से दो फंदे का यहाँ एक बनाएंगे, दो फंदे ये सीधे और लास्ट में दो फंदे बचेंगे, इनको उल्टा बुन देंगे। ग्यारह सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। बारहवीं सिलाई उल्टी साइड पर, स्टिच के बाद एक फंदा सीधा और नौ फंदे उल्टे। ऐसे करते हुए इसकी बारहवीं सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से बारह सिलाइयों में ये डिजाइन ओवर हो गया है। अब इन्हीं बारह बारह सिलाइयों को बार बार रिपीट करते जाएंगे तो इस तरह से बहुत ही प्यारा सा आपका डिजाइन बनता चला जाएगा। नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग के लिए देखिए पहला फंदा स्टिच है, उसके बाद तीन फंदे सीधे, दो फंदे में आगे की साइड से सिलाई डालकर दो का एक कीजिए, फिर सेंटर के फंदे को धागा अपनी तरफ करके सीधा बनाइए, फिर धागा अपनी तरफ करके और बैक साइड से दो का एक कीजिए और फिर पांच फंदे सीधे। जैसे मैंने यहाँ से पहली सिलाई को बुनना बताया वैसे ही सेम टू सेम आपकी यहाँ से शुरू हो जाएगी। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये डिजाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.